नमस्कार साथियो स्वागत आपका अमारे यूटूब चैनल प्यल कटाणा में दोस्तो आज हम लेके आए हैं आपके लिए बेर्ड इंट्रेस्टेस्ट 2020 की आंस्वर की तो दोस्तो आपका बिना समय वेश्ट की चलो शुरू करते हैं पहले क्यूशन से दोस्तो बेर्ड कमरत कि अम्धक भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौनता तो इसका उत्तर होगा बारत का अंतिम मुगल सम्राट बहादुर साहे जटित्तिये था तीसरा क्यूशन करें रेगिस्तान का जल महल है तो देखिए इसका अंस्वर बाड मेर बटाडू का कुवा बाड मेर रेगिस्तान का जल महल कहलाता है चोता की संदे के बारत का सबसे बड़ा बंदरगा है तो बारत का सबसे बड़ा बंदरगा मुंबई है बारत में कितने केंदर साशित परदेश है तो दोस्तों बारत में कुल नो के अंदर साशित पर्देश है खाने के सोडे का रसाइनिक के सुत्र है तो देखे दोस्तों खाने के सोडे का रसाइनिक सुत्र एन ए एच सी ओ त्री है युनेस्को की द्रोहर सुची 2020 में सामिल राजस्तान का सहर है तो यह है दोस्तो जेपुर आटमा क्यूशन राजस्तानी चित्र कलासेली की शुरुवात राजस्तानी चित्र कलासेली की शुरुवात कहां से हुई थी तो दोस्तो इसका उत्तरोगा मेवार छे बारत का परतम गवर्नर जनरल को न ता तो इसका उत्तरोगा दोस्तो वारेन हेस्टिंग दस्वा क्युसंदे की दोस्तो ओणम का आत्योहार कहां मनाये जाता है तो इसका उत्तरोगा दोस्तो केरल में नेली क्रांती का समंद है इसका उत्तरोगा दोस्तो मतस्य पालन से gotta 2019 में दादा साभ फाले पुरसकार किम ya कि इसको दिया गया था तो इसका अंस्वरोंगा दोस्तों अभिताप बच्चन को हैं वीपिन रावत का सबंढ किस्य है तो इसका उत्रोंगा दोस्तों भारतिय सेना रक्षा शमंदी भारती सेना से समंद है जो रक्सा समंदी है चोद्वा क्यूशन भारत की सीमा कितने देशों के साथ लगती है तो इसका उतरोगा दोस्तो साथ साथ देशों के साथ वारत की सिमा लगती है सुस्क भूमी वाला राजस्तान का जीला है तो इसका उत्रोगा दोस्तो जेसलवेर राजस्तान इस्तापना दिवस कम मनाय जाता है तो इसका उत्रोगा दोस्तो 30 मार्च को राजस्तान इस्तापना दिवस मनाये जाता है और 1942 में इसकी इस्तापना की गई थी छे लुकस ने अपने राज दूद के रूप में चंदरकुप्त मोरी के दर्बार में बेजा किसको बेजा था में इस्तनीज को अविनुविंद्रा का संबन्ध कौण से केल शे हैं तो इसका उत्रओगा दोस्तो निशाने बाजी चे वारत का सबसे स्वत्त शहर 2020 में कौन शहर तो यह है इसका आंशवर है इंदौर को भारत का सबसे अधिक पर्दूसित सहर 2020 में तो इसका उत्तर थो दोस्तो पतना अकिल बारतिये किसांट सभा की स्थापन किसने की तो इसका उत्तर होगा दोस्तों सहजा नंद सरस्वती ने समुंदर की गहराई मापी जाती है उत्तर फैदो मिटर से बारत में चंदन प्रमुक उत्पादक राज्ये कोन सा है तो दोस्तों इसका क्रक ट्रांसफर होगा तमिल नाडू गिरी राष्ट्री अभ्यारणी कहां परिष्टी ते तो दोस्तों इसका क्रेक्ट रांस्वर होगा गुजरात काजी रंगा राष्टी उद्ध्यान कहां परिष्टी ते तो दोस्तों इसका क्रेक्ट रांस्वर होगा असम भारतिय पुनर जागरण का पिता किसे कहा जाता है तो भारतिय पुनर जागरण का पिता राजा राम मोहन राई को कहा जाता है तो इसका अंस्वर होगा राजा राम मोहन राई आनंद मट नामक परशिद्ध पुस्तक के लेक कोन है तो दोस्तो इसका क्रेक्ट आंश्वर होगा बंकिम चंदर चटर जी दमन करड अजन क्या है तो दोस्तो ये सब गास की किसमे हैं अर्भी पार्शी सोद सलस्तान कहां परिस्तित है तो इसका क्रेक्ट आंश्वर होगा टॉंक वनस्तिली विद्या पीट किस जीले में इस्तित है तो दोस्तो इसका क्रक्ट आंस्वर होगा टॉक मनसबदारी प्रता किसने प्रारंब की तो इसका क्रक्ट आंस्वर होगा अकबर ने नालंदा विश्व विद्याले की स्तापना किसने कीती तो इसका क्रेक्टर आमस्पर होगा दोस्तो कुमार गुप्तने भारत की सबसे लंबी तटियरे का राज्ये तो इसका उत्तर होगा दोस्तो गुजराद परतम बोध संगीती का आयोजन कहां किया गया तो इसका उत्तर होगा दोस्तों राज ग्रह में मानुश्रीर का सामान ने तापमान बहुत ही सरल क्यूशन दोस्ता आप सभी जानते हैं 37 डिगरी चेल्सियस होता है और अगर ओप्शन में 36.9 डिगरी चेल्सियस आए तो 36.9 डिगरी चेल्सियस भी इसका क्रेक्ट आंस्वर होगा बेरी बेरी रोग कौन से विटामिन की कमी से होता है तो ये विटामिन बी की कमी से होता है गुरु नानक का जन्म कहां हुआ था तो दोस्तों गुरु नानक का जन्म तलवंडी में हुआ था प्रार्तना समाज की इस्तापना किसने की तो प्रार्तना समाज की इस्तापना आत्माराम पांडू रंग ने की थी बारतिय स्विदान के किस अनुचेद में राज्ये को परिबाशित किया तो इसका उतरोगा दोस्तो अनुचेद बारा के अंदर बारत में प्राकर्तिक रब्बर का परमुक उत्पादक राज्य कौन सा है तो इसका क्रेक टांस्फर होगा दोस्तो केरल वीश्व प्रियावन दिवस कम मनाया जाता है दोस्तो आप सभी जानते हैं 5 जून को वीश्व प्रियावन दिवस मनाया जाता है बंगाल विभाजन कब हुआ तो दोस्तों 1905 के अंदर बंगाल विभाजन हुआ था विंक्स ओफ फाइर पुस्तक के लेकक कौन है तो विंक्स ओफ फाइर पुस्तक के लेकक है दोस्तों डॉक्टर एपी जे अब्दूल कलाम Statue of Unity इस्तित है तो दोस्तों ये सयुक्त राजे अमेरिका में इस्तित है जिसे USA भी कहते हैं Goods Service Tax GST कब लागू हुआ तो दोस्तों ये 1 जुलाई 2017 को लागू हुआ था Simlipal राष्टिये पारक कौन से राज्ये में है तो इसका क्रक्ट टांसफर होगा दोस्तों उडिशा राज्ये में है इड्डू की विद्वत प्रियोजना किस राज्ये में इस्तित है तो दोस्तों इसका क्रक्ट टांसफर होगा केरल राज्ये में इस्तित है बारत का अंतिम वाई सराई कौन था तो उत्तर होगा इसका दोस्तो लाड केनि सवतंत्र भारत का प्रतम गवर्नर कौन था तो उत्तर होगा दोस्तो इसका लाड माउंट बेटन और सवतंत्र भारत का प्रतम भारती गवर्नर तो इसका क्रक्टाइब परोगा दोस्तो राज गोपालचारी दोस्तो अगर आपको विडियो पसंद आया हो तो इसे विडियो को लाइक करें शेयर करें और अमारे चैनल को सब्स्राइब करें तता बेल आइक इन के नोटिपिकेशन को दबा करके ओन करें जिसे आगामी ट्र झाल गूंगर खएव Lights करें इसे 하루 करें तता है जिसे आगर अपको बड़िदे करें तता बेल आपको गड़ियो है आपको परोगा है जिसे सब्स्तों बाखको फटैंकर दोस्तों करें ढ़को अगर आपको बड़्त इन करें पर दोस्तों